Hello everyone, welcome to my channel. आज हम लोग temporary और permanent stitches के बारे में जानेंगे। मेरी एक पहली वीडियो है जिसमें मैंने आप लोगों को basicstitches के बारे में बताया था जो कॉमनली यूज़ की जाती हैं, लेकिन इस वीडियो में मैं आप लोगों को temporary और permanent stitches के बारे में बताऊंगी, यानी कि जो आपकी temporary रहती हैं stitches और जो आपकी परमानेंट लगाई जाती हैं गारमेंट में stitches, उनमें डिफरेंस क्या होता है और उनमें कौन-कौन सी stitches अंडर आती हैं, temporary stitches के अंदर कौन सी stitches आती हैं और permanent stitches के अंदर कौन-कौन सी सिलाइयाँ आती हैं, तो इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे with the help of pictures. तो I hope कि आपको ये अच्छी लगेगी। तो आइए स्टार्ट करते हैं और आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम लोग इंट्रोडक्शन करेंगे हमारी temporary और permanent stitches का, या जो stitches होती हैं उनका इंट्रोडक्शन रीड आउट करेंगे, उसके बारे में जानेंगे कि क्या होती है, किस तरीके से की जाती हैं, उनको temporary और परमानेंट क्यों कहते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। Sewing is a creative and interesting art and skill. जो आपकी Sewing है वो एक creative और interesting skill है। To prepare a well finished garment its stitching is done by combining the different garment components. तो जब स्टिचिंग जो होती है वो हमारे दो गारमेंट को फिनिश करने के लिए की जाती है। आपको पता है कि हमारे जो गारमेंट है विदाउट स्टिचिंग नहीं होंगे, अगर हम उसको सिलाई नहीं करेंगे तो वो गारमेंट बनेगा ही कैसे, वो एक फैब्रिक ही रहेगा। तो इसलिए जो स्टिचिंग है वो एक बहुत ही creative और interesting skill है जिसकी नॉलेज हर एक को होना चाहिए और जिसको नहीं उसको भी लेनी चाहिए। Garment construction is a technical accomplishment that requires the knowledge and skills of basic sewing technique. जो गारमेंट कंस्ट्रक्शन है कि हम गारमेंट को किस तरीके से पहले उसका पैटर्न कट करेंगे और किस तरीके से उसको सिलेंगे, तो वो क्या है हमारी गारमेंट कंस्ट्रक्शन। तो ये एक टेक्निकल अकम्प्लिशमेंट है जो रिक्वायर करता है काफ़ी नॉलेज की और स्किल्स की, किसकी, बेसिक Sewing टेक्निक कि हम किस तरीके से सिलाई करेंगे या क्या-क्या सिलाई के पार्ट्स होते हैं, क्या-क्या मटेरियल की हमें ज़रूरत होती है। तो जो गारमेंट कंस्ट्रक्शन है इस टाइप के नॉलेज की नीड करता है, यानी कि गारमेंट को कंस्ट्रक्ट करने के लिए, गारमेंट को सिलने के लिए हमें इस टाइप की नॉलेज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पैटर्न पता होना चाहिए, ड्राफ्टिंग पता होनी चाहिए, उसमें मटेरियल क्या यूज़ होगा और किस तरीके से हम उसको करेंगे, सिलाई की कितने टाइप की सिलाई होती हैं जो हम उसमें कर सकते हैं as a decorative purpose, as a permanent, as a temporary. तो इन सब चीज़ की नॉलेज होना हमें ज़रूरी है। तो ये सारी चीज़ हमें एक हमारी स्किल है जो सबको होनी चाहिए।
Application of stitches, seams, darts, gathers, pleats and edge finishes etcetera. जैसे कि मैंने अभी बताया आपको कि टूल्स के बारे में, पैटर्न के बारे में, इन सब चीज़ के बारे में पता होना चाहिए, पर साथ ही में हमारी stitches, हमारी सीम्स जो सिलाई होती है उनके बारे में पता होना चाहिए। डार्ट्स कित कैसी होती हैं, डार्ट्स कहाँ डलती हैं, किस तरीके से डलती हैं, गैदर्स कहाँ पर ज़रूरत आती है, गैदर्स क्यों डालते हैं, प्लीट्स क्यों डालते हैं, किस तरीके से आती हैं, या हम अपने इन सब चीज़ के आने के बाद ये भी पता होना चाहिए कि हम अपने गारमेंट को किस तरीके से फिनिश कर सकते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Its appropriate application in garment construction is necessary for a good quality product. तो हमें अगर अपना प्रोडक्ट अच्छा बनाना है, हमें अच्छे से अपने गारमेंट को तैयार करना है, तो जितनी भी एप्लीकेशंस होती हैं, जो भी नीड होती है हमें जानने की गारमेंट को कंस्ट्रक्ट करने के लिए, वो सारी चीज़ की नॉलेज हमें होनी चाहिए। इसी वजह से और फैशन डिज़ाइनिंग की स्टडी होती है ताकि सब लोगों को अच्छे से नॉलेज हो जाए कि किस तरीके से सिलाई की जाती है, क्या-क्या मटेरियल उसमें यूज़ होता है और किस तरीके से हम उसको फिनिश कर सकते हैं। तो एक प्रोडक्ट को फिनिश करने के लिए, उसको अच्छा बनाने के लिए इन सब चीज़ की नॉलेज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। A garment that is made will be attractive if it fits well and proper attention is paid to its finer detail. जो एक गारमेंट है जब बनता है वो काफ़ी अट्रैक्टिव और फिट होना चाहिए ताकि उसको जो पहनेगा या जो पहनने वाले हैं, जो कस्टमर्स हैं, उसको देख के अट्रैक्ट हों और उसको पहनने की चाह रखें, उसको पहनने की इच्छा रखें और जो उनका अटेंशन है उसको क्रिएट करे और जो डिटेल्स हैं वो भी उन तक पहुँचे कि क्या डिटेल है इस गारमेंट की। तो ये सारी चीज़ अगर आपको आ गई तो आप एक गुड गुड कंस्ट्रक्शन हैं, गुड गारमेंट कंस्ट्रक्टर हैं और फैशन डिज़ाइनर हैं। और आपको अगर ये सब चीज़ आई, ये आप अगर आप ये सब चीज़ करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको स्टडी की नॉलेज होनी चाहिए कि ये किस तरीके से होता है। A sewing machine operator must be aware about the two sides of the fabric, the right side and wrong side. जो मशीन ऑपरेटर होता है या जो मशीन पे वर्क करता है उसको पता होना चाहिए कि फैब्रिक की कौन सी रॉन्ग साइड है और कौन सी राइट साइड, यानी कि कौन सा कपड़ा किस तरफ से उल्टा है और सीधा है, क्योंकि कपड़े की दो साइड्स होती हैं। कुछ कपड़े I know होते हैं जो दोनों साइड से एक, एक से होते हैं दिखने में, लेकिन उसमें भी आपको पता होना चाहिए कि हमारा एक्चुअल राइट साइड कौन सा है, क्योंकि हर फैब्रिक का एक राइट साइड ज़रूर होता है। कुछ फैब्रिक होते हैं जो दोनों साइड से एक, एक जैसे होते हैं, हम दोनों साइड से यूज़ कर सकते हैं उसको, लेकिन फिर भी हर एक फैब्रिक का राइट साइड होता है। तो जो ऑपरेटर होता है, जो सिलने वाला होता है, उसको पता होना चाहिए कि हमारे फैब्रिक का राइट साइड कौन सा है।
These can be mainly identified by the selvage of the fabric. तो ये किस तरीके से फाइंड कर सकते हैं हम? अपने सेल्वेज से। जो हमारे फैब्रिक की जो किनारी होती है, आपको पता है वॉप और वेफ्ट चलती है, जो धागा है वो वॉप और वेफ्ट चलता है, जो फैब्रिक है वो इस तरीके से बनता है, लेकिन उसमें साइड में जिस जगह पर राउंड आती है उस जगह पर वो जो प्लेस होती है वो हमारी सेल्वेज कहलाती है, जिसके थ्रू पता लगता है कि ये राइट साइड कौन सी है और लाइट रॉन्ग साइड कौन सी है। जो राइट साइड होती है उस जगह से सेल्वेज डार्क कलर की होती है और जिस साइड से रॉन्ग साइड होती है वो सेल्वेज थोड़ी लाइट कलर की होती है। Generally the selvage appears less finished on the wrong side and are smoother on the right side. जो जनरली जो होता है, जैसे मैंने आपको बताया कि सेल्वेज जो है, जो राइट साइड होती है वहाँ से डार्क होती है और साथ ही वो थोड़ी स्मूथ होती है उस जगह से, राइट साइड से। लेकिन जो हमारी रॉन्ग साइड होती है, जो उल्टा साइड होता है फैब्रिक का, वो थोड़ा रफ होता है और अनफिनिश्ड होता है और साथ ही में थोड़ा लाइट कलर का होता है देन टू राइट साइड। उसके मुताबिक जो रॉन्ग साइड होती है फैब्रिक की, वहाँ से वो थोड़ा लाइट कलर का होता है, कम डार्क होता है। तो उससे हमें पता लगता है कि कौन सी रॉन्ग साइड है और कौन सी right side. It is essential to know the practice the various types of stitch, specially constructive stitch, which include temporary and permanent stitches. तो इन सब चीज़ की अगर हमें कपड़ा सिलना है तो उसके लिए सबसे पहले हमें नॉलेज होनी चाहिए टेम्पररी और परमानेंट स्टिच की, और साथ ही में हमें प्रैक्टिस भी होनी चाहिए सिलाई करने की। To construct the garment, various types of seams are also used such as flat seam, lappet seam, French seam, slot seam. तो जब हम अपनी गारमेंट को कंस्ट्रक्ट करते हैं तो टेम्पररी और परमानेंट के साथ साथ हमें फ्लैट सीम, लैपिड, फ्रेंच और स्लॉट सीम के बारे में भी पता होना चाहिए कि ये कौन-कौन सी सीम होती है और कहाँ पर इनका उपयोग किया जाता है। ये कुछ सीम्स ऐसी हैं जो हमारे कपड़े को मजबूत बनाती है। जिस जैसे कोई कपड़ा कमज़ोर होता है उस कपड़े को भी हमें मजबूती देनी है, उस कपड़े पे हमें मजबूत सिलाई करनी है, तो वो किस तरीके से करेंगे। तो ये कुछ फोर सीम्स होती हैं जिनके थ्रू हम अपने फैब्रिक को मजबूत सिलाई दे सकते हैं। तो इनके बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे। The edges of garments are finished using different type of edge finishes like pinked finish, edge stitch finish, double stitch finish, etcetera. तो जब गारमेंट को हमने रेडी कर लिया, हमें टेम्पररी परमानेंट स्टिच के बारे में पता लग गया, उसकी मजबूती पता लग गई, लेकिन हमें फिनिशिंग का भी उतना ही ख्याल रखना होता है गारमेंट की जितना कि सिलाई का। तो जो फिनिशेज होती हैं वो किस सिलाई के थ्रू हम दे सकते हैं, हमारी पिंक फिनिशेज के और एज फिनिश होती है एक सिलाई, उसके थ्रू दे सकते हैं, डबल स्टिच करके दे सकते हैं। तो कुछ इस टाइप की सिलाइयाँ होती हैं जिनके थ्रू हम अपने फैब्रिक को फिनिश कर सकते हैं अच्छे से।
जैसे ओवरलॉक हो गया और इस टाइप की कुछ stitches होती हैं जिसके थ्रू हम अपनी मशीन को फिनिश, अपने फैब्रिक को फिनिश कर सकते हैं। This unit will help you learn about the various type of stitches, seams, edges, finishes, etcetera, all of which have a key role in garment construction. तो आप इस यूनिट में काफ़ी सारी uh, सिलाई के बारे में पढ़ेंगे, जैसे stitches हो गई, सीम्स हो गई और अपने कपड़े को कैसे फिनिश करें। तो ये सारे जो हमारे गारमेंट को कंस्ट्रक्ट करने के लिए जो जिनका मेन रोल होता है वो सारी चीज़ आप इस यूनिट में पढ़ेंगे। तो आइए, सबसे पहला आता है हमारा वेरियस टाइप्स ऑफ स्टिच। तो कितने टाइप की स्टिच होती हैं? Stitches almost every garment और other stitch article we see needs some hand stitches. तो हम हैंड stitches के बारे में पढ़ेंगे। Thus we should be able to handle the needle and thread to carry out hand stitches complete competently. तो आ, हमारी कुछ हैंड जिससे हम हाथ से सिलाई करते हैं और कुछ मशीन से सिलाई करते हैं, तो इस टाइप के कुछ stitches हैं जिसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। Before learning stitching on the sewing machine, one should learn the basic hand stitches which are very commonly used in the manufacturing of garment and other articles. तो हमें मशीन पे सिलाई करने से पहले हमें हाथ से मश, हाथ से सिलाई करना आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हमें पता होना चाहिए कौन सी सिलाई को हम क्या बोलते हैं, वो किस जगह पे यूज़ की जाती है। तो मशीन पे हम तभी उस चीज़ को फॉलो कर सकते हैं जब हमें पहले हाथ से पता होगी कि हम किस तरीके से उस सिलाई को करेंगे। A stitch may be defined as one unit of conformation resulting from one or more strands or loops of thread interlooping, interlooping or passing into or through the material. Interlooping is the passing of a loop of thread through another loop formed by the same thread. तो जो भी सिलाई होती है, जब भी कोई सिलाई होती है, हमेशा लूप के थ्रू होती है। जैसे मशीन की जो होती है उसमें हम नीचे से लूप उठाते हैं और जो नीडल होती है वो नीचे से लूप उठाई जाती है। और इसी तरीके से हमारे हाथ की में होता है, हाथ में लूप ना उठा के वो नॉर्मल स्टिच करती चली जाती है। तो interlooping is a passing of a loop of thread through another loop. तो जो इंटर पासिंग है लूप की, जो मशीन्स होती है उसमें नीचे से उठाती है, लेकिन जो हम हैंड से करते हैं उसमें आगे पीछे से हम लूप उठाते हैं। The the basic hand stitches are divided into two types depending on their use. तो जो हमारी stitches हैं वो टू टाइप के ऊपर डिवाइड करी गई है, जैसे मैं, मैंने अभी आपको ऊपर भी बताया था, टेम्प्ररी और permanent stitches. इन दो पार्ट में हमारी stitches को, हमारी सिलाइयों को डिवाइड कर दिया गया है अकॉर्डिंग टू their work. जिस टाइप का हमें वर्क करना है उसके अकॉर्डिंग हमारी सिलाइयों को डिवाइड कर दिया गया है। तो सबसे पहले आता है हमारा constructive stitch.
हमारी ये भी दो टाइप की होती है, कंस्ट्रक्टिव और डेकोरेटिव। कंस्ट्रक्टिव यानी कि जो हम कपड़े को सिलने के लिए यूज़ करते हैं सिलाइयों को, तो वो कौन-कौन सी होती हैं, उसमें भी हमारी दो प्रकार की होती हैं, टेम्पररी और परमानेंट। और ऐसी ही हमारी डेकोरेटिव stitches जो यानी कि कपड़े को सजावट के लिए उपयोग में किया जाता है, कपड़े को सजाना है तब हम उन टाइप की stitches का यूज़ करते हैं, तो इसलिए उनको हम डेकोरेटिव stitches बोलते हैं। तो आइए constructive stitches पढ़ते हैं। It is a line made by a portion of sewing thread passed over and under an equal and unequal number of threads for construction purpose. जो हमारा Sewing का पोर्शन होता है वो हम किस लिए करते हैं, ताकि हम इक्वल और अनइक्वल थ्रेड्स को कंस्ट्रक्ट कर सकें। हमारी जो सिलाई होती है वो इक्वल और अनइक्वल होती है, तो हम उन सब चीज़ को सीख सकें और कर सकें, इसलिए हमारी हम इसलिए सिलाई करते हैं। Such stitches can be classified as temporary and permanent stitches. तो कुछ stitches हैं जो डिवाइड कर दी गई हैं टू पार्ट्स में, टेम्पररी और परमानेंट। टेम्पररी यानी कि जो कुछ वक्त के लिए उपयोग में लाई जाती है, अस्थाई, और जो हमारी परमानेंट होती है वो स्थायी स्टिच कहलाती है, यानी कि जो परमानेंट स्टिच होती है। तो temporary stitch पढ़ते हैं हम पहले। Such stitches are used to hold the garment or fabric pieces together before permanent stitches are made. तो हमें जो temporary stitch होती है यानी कि जो अस्थाई स्टिच होती है, अस्थाई, अस्थाई सिलाई होती है, वो किस लिए की जाती है, ताकि हम परमानेंट सिलाई कर सकें अपने फैब्रिक के ऊपर, अपने गारमेंट के ऊपर। तो जब भी हमें परमानेंट सिलाई करनी होती है, स्थायी सिलाई करनी होती है, उससे पहले हम अपनी अस्थाई सिलाई करते हैं, यानी कि जो टेम्पररी सिलाई होती है, ताकि हम उसको बाद में कट कर सकें जब हमारी फाइनल स्टिच हो जाए। इसलिए हम अपनी पहले टेम्पररी सिलाई करते हैं। These stitches are also known as tacking और basting stitches. इनको हम टैकिंग और basting stitches भी बोलते हैं। अगर आपको लगे कि हाँ temporary stitches कौन सी होती हैं, तो temporary stitches भी आपका क्वेश्चन आ सकता है और basting स्टिच और टैकिंग स्टिच भी आपका क्वेश्चन आ सकता है। तो इस चीज़ का भी हमेशा ध्यान रखें कि जो हमारी temporary stitch होती है उसको टैकिंग और basting स्टिच भी बोलते हैं। Usually this stitch is horizontal and it is worked from the right to the left side with a knot. ये जो सिलाई होती है ये हॉरिजॉन्टल सिलाई होती है और ये हमेशा राइट टू लेफ्ट वर्क करती है, मतलब हम इसको राइट से लेफ्ट की ओर लेके जाते हैं, लेफ्ट से राइट की ओर नहीं, राइट से लेफ्ट की ओर लेके जाते हैं। और सबसे पहले इसको स्टार्ट करने से पहले हम एक गांठ लगाते हैं अपने कपड़े में, ताकि हमारा धागा भी जम जाए फैब्रिक में और जो फैब्रिक का, जो फैब्रिक की लेयर है वो भी अलग ना हो।
Various kinds of tacking basting stitches are as follow. तो कुछ टेम्पररी टैकिंग बास्टिंग स्टिचेस हैं, तो आइए वो पढ़ते हैं। तो सबसे पहले आती है हमारी इवन बास्टिंग, यानी कि हमारी जो इक्वल लेवल पे आती है basting. It is use to hold the fabric together temporarily but more securely than in even uneven basting. हम इसमें अपने फैब्रिक को सिक्योर करके रखते हैं ताकि वो अपनी जगह से मूव ना करे। Make even stitches of about one fourth inch to three eight inch long. तो जो हमारी इवन बास्टिंग होती है उसकी जो सिलाई की लेंथ जो होती है वो कितनी होनी चाहिए, वन फोर्थ इंच या थ्री एट इंच होनी चाहिए। When easy easing one layer of the fabric to another layer, hold the layer to be eased on top and gather this top layer to stitch. जब हमें अपने फैब्रिक को सिलना होता है, जब एक के ऊपर दूसरी लेयर रखते हैं हम, तब हम इस सिलाई को करते हैं ताकि जो हमारा फैब्रिक है वो अपनी जगह से ना हिले। जैसे कि आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, ये है हमारी इवन। आप देख सकते हो इसमें कि कितने इक्वल लेवल पे ये स्टिच हो रही है। ये देखिए, इसमें हमारे आप देख रहे होंगे कि जितना स्पेस है उतनी ही हमारी सिलाई है। आप सब में देख रहे होंगे इसी तरीके से है, जितनी हमारा थ्रेड का साइज़ हमने लिया उतनी ही हमने बीच में स्पेस छोड़ी, तो इसी वजह से हम इसको इवन बास्टिंग बोलते हैं। और ऐसी ही हमारी अनइवन बास्टिंग होती है, तो आइए उसको भी पढ़ते हैं। This is use to mark और to hold fabrics together only when there is no strain on the stitches. तो हम इसको कब करते हैं, ये भी हमारी फैब्रिक को होल्ड करने के लिए ही होती है, जो हमारी दो लेयर होती हैं उसको होल्ड करने के लिए होती है। Only where there is no strain और द स्टिचेस, उस जगह को, उस जगह पर इसको उपयोग किया जाता है जिस जगह पर हमारी कोई स्टिचेस नहीं होनी होती या कोई स्ट्रेन नहीं होता, कुछ सपोर्ट करने के लिए नहीं होता, उस जगह पे हम इसको सिलते हैं। Use this type of basting as the guideline on the upper side of the fabric is at least twice than that on the under side of the fabric. ये सिर्फ ये जो बास्टिंग स्टिच है ये एक गाइडलाइन के तरह से उपयोग की जाती है upper side of the fabric. ये फैब्रिक के ऊपर की साइड की जाती है ताकि हमें पता लगे कि हमें पीछे की ओर किस तरफ से सिलाई करनी है या हम कितना फोल्ड कर सकते हैं। एज अ गाइडलाइन हम इस सिलाई को करते हैं। At least twice than that on the under side of the fabric, कम से कम दो बार इसकी हम आ, सिलाई करते हैं। Make a long stitch about half inch on one side of the fabric and then a short stitch one fourth inch on the other side of the fabric. तो हम इसको दोनों साइड करते हैं, एक फ्रंट साइड और एक रॉन्ग साइड फैब्रिक के। तो जो हमारी एक साइड होती है उस जगह पे हम आधे इंच की सिलाई करते हैं, आधे इंच का गैप रखते हैं, और जो दूसरी साइड होती है उस जगह पे हम शॉर्ट स्टिच करते हैं जिसमें हम वन फोर्थ इंच का साइज रखते हैं।
ये देखिए, ये है हमारी uneven BASTING. इसमें आप देख पा रहे होंगे कि गैप जो है वो तो बड़ा रखा गया है, लेकिन जो धागे के लिए है वो बहुत ही छोटा है, तो इसलिए इसको हम uneven BASTING बोलते हैं। लेकिन जो इवन BASTING होती है उसमें जितना ये साइज़ है उतना ही ये साइज़ रखा जाएगा, जितना नीचे से उठाएंगे उतना ही ऊपर से उठाएंगे। देन आती है हमारी diagonal basting. This is used to hold two pieces of fabric together when more than one row of tacking is required. जो हमारी डायगोनल जितनी भी हमारी stitches होती हैं, ऑब्वियसली बात है वो दो फैब्रिक को होल्ड करने के लिए ही होती हैं, दो लेयर को होल्ड करने के लिए होती हैं। तो ऐसी ही हमारी डायगोनल BASTING है जो कि दो फैब्रिक को होल्ड करने के लिए की जाती है। कई बार इसको आ, हम सिर्फ उसकी जो एजेस हैं उसको रोकने के लिए, टेम्पररी एजेस रोकने के लिए भी हम सिलाई कर सकते हैं, फिर बाद में उसको काट लेते हैं। जब हमें एक या एक से ज़्यादा लेयर को अटैच करना होता है तब हम डायगोनल BASTING करते हैं ताकि हमारे कपड़े को हम ज़्यादा सपोर्ट दे सकें, ज़्यादा देर तक सपोर्ट दे सकें। For example, when you are attaching interfacing to a collar और mounting a fabric on to an underlining etcetera. For example, जैसे हम अपने कपड़े में, अपने गारमेंट में हम अपनी लाइनिंग अटैच करते हैं, जैसे अस्तर हो गया या बुकरम हो गई या फ्यूजिंग हो गई, इस तरीके से हम अटैच करते हैं, तो तब हम इस टाइप की डायगोनल BASTING को यूज़ करते हैं, क्योंकि हम काफ़ी सारी लेयर हो जाती है, जैसे आ, हमारा मेन फैब्रिक है, देन बुकरम हो गई एंड देन लास्ट अस्तर होता है, तो तीन तरह के फैब्रिक हो गए। कई बार तीन से चार लेयर जो होती हैं तब हम उसको जो हमारी डायगोनल BASTING है इसको यूज़ करते हैं ताकि ज़्यादा स्ट्रॉन्ग में ये temporary stitch टिकी रहे, क्योंकि जो नॉर्मल स्टिच होगी वो ज़्यादा देर तक नहीं टिक पाएगी या निकल जाएगी, क्योंकि हैवी हो जाता है फैब्रिक, इसलिए। तो इसलिए हम डायगोनल BASTING जो है स्टिच को हम उपयोग करते हैं। It may be done vertically और हॉरिजॉन्टली, इसको हम वर्टिकली और हॉरिजॉन्टली भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए ये है हमारी डायगोनल BASTING स्टिच, यानी कि डायगोनल यानी कि जो आडी होती है, इस स्टिच को हम आडे करते हैं और इसको, इसका सेकंड नेम होता है टेलर BASTING। टेलर स्टिच नहीं, टेलर BASTING भी हम इसको बोलते हैं। टेलर स्टिच अलग है, टेलर BASTING अलग है, ठीक। देन लास्ट आती है हमारी temporary stitch में स्लिप BASTING, जिसको हम तुरपाई भी बोलते हैं, इनविजिबल तुरपाई, जैसे कि इसमें लिखा भी है, also called invisible hand basting, इसको हम इनविजिबल हैंड BASTING भी बोलते हैं। It is used when working from the right side of the fabric and to mark fitting alteration or on occasion where patterns have to be joined accurately. तो इस सिलाई को हम अपने राइट साइड यूज़ करते हैं ताकि हम राइट साइड दिखा सकें अपनी कि बहुत ही फिनिशिंग में होती है और मार्क कर सकें कि हाँ यहाँ पर हमारा ऑल्टर होना है। उस जगह पे हम इस टाइप के स्लिप BASTING को या इनविजिबल हेमिंग को यूज़ करते हैं। For example strips checks etcetera. जैसे कि हमारी स्ट्रिप्स हो गई, चेक्स हो गई, इन टाइप की जो होती हैं उनको अटैच करने के लिए हम इसको यूज़ करते हैं। क्योंकि जो स्ट्रिप्स होती हैं, जैसे जो लाइन होती है या हमें डोरी ही दिखानी है अपनी गारमेंट में, तो हम टक्स हम टक्स नहीं बनाना चाहते, हमें डोरी से अलग से ही दिखाना है, तो हम उसको डोरी को बनाएंगे और वहाँ पर अटैच करेंगे और उसके साथ साथ हम इसमें इनविजिबल स्टिच कर देंगे। जैसे कि हमें कोई भी पैच वर्क भी अटैच करना है तब भी हम इनविजिबल स्टिच कर सकते हैं। Turn under on edge of the material on the seam line. ये हमारी सीम लाइन पर की जाती है, जो जहाँ पर सीम लाइन होती है यानी कि जहाँ पर सिलाई की जाती है उसके एंड पर ये सिलाई की जाती है। Pin the folded edge carefully to the seam line on the other edge with pins at right angle to the seam. तो जो हमारे जो फोल्डेड एज होती हैं उनको केयरफुली सिलना चाहिए ताकि राइट एंगल पे हम उसको ला सकें और मतलब आगे पीछे मूव ना करे या अपनी जगह से वो ना हिले, तो इस हिसाब से हमें इसको सिलना चाहिए, अदरवाइज झोल आ जाता है गारमेंट में या फैब्रिक में। Take even taking stitch alternative alternatively through the fold and through the single edge on the seam line. तो हम टेकिंग stitches करते हैं या तो फोल्ड फैब्रिक पे या फिर जो सिंगल लाइन होती है, सिंगल एज होती है, उस पर भी हम इसको स्टिच करते हैं, यानी कि फैब्रिक को फोल्ड करके। तो ये देखिए, ये है हमारी slip stitch. इसमें आप देख सकते हैं कि जो थ्रेड है वो किस तरीके से जा रहा है। इस एंगल से हमारा स्टार्ट हुआ और फैब्रिक जो हमने निडल है वो यहाँ से पेनिट्रेट करी, देन बाहर निकाली और फिर यहाँ से एक या दो फैब्रिक उठाया, फिर फैब्रिक के अंदर दिया, फिर बाहर निकाला। इस तरह से करके ये पूरी जिगजैग फॉर्म में चलती है। तो बिल्कुल आप देख रहे हो, देख भी पा रहे होंगे कि थोड़ा सा फैब्रिक यहाँ से लिया, थोड़ा सा फैब्रिक यहाँ से लिया। तो ये जो यहाँ से लिया है बाहर की साइड से बिल्कुल छोटी सी सिलाई दिखाई देती है। तो आपकी temporary stitches यहीं पर फिनिश होती हैं। तो आई होप कि आपको ये stitches समझ आ गई होंगी। फोर टाइप की stitches आज हम लोगों ने पढ़ी हैं। तो फोर टाइप की कौन कौन सी stitches हमने पढ़ी हैं? हमने अपनी slip stitch के बारे में पढ़ा, रनिंग इवन और unevenstitches के बारे में पढ़ा और फोर्थ हमने diagonalstitches के बारे में पढ़ा। तो आई होप कि आपको ये चारों की चारों stitches अच्छे से समझ आ गई हैं। सो आई होप कि आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई है, लेकिन फिर भी आपको कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है जो आप मुझसे पूछना चाहते हैं तो मेरी वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन ओपन रहता है, आप वहाँ पर जाके मुझे कमेंट करके भी पूछ सकते हैं।
नीचे एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स होता है जिसमें जाके आप देखेंगे कि वहाँ पर मेरी insta आईडी का लिंक मैंने शेयर किया हुआ है।
अदरवाइज़।
अदरवाइज़ मैं वीडियो में भी साथ के साथ शेयर करती हूँ अपनी आईडी का नेम, जिस ना ए नाम नेम से मेरी आईडी होती है। आप वहाँ से भी नेम लेके आप एंटर करेंगे तब भी मेरी आईडी खुल जाएगी। अदरवाइज़ नीचे लिंक तो होता ही है, उस पर एकदम क्लिक करेंगे तो आईडी मेरी खुल जाएगी। आप वहाँ पर जाकर मुझसे कोई भी क्वेश्चन या किसी भी तरह की आपको क्वेरी है वीडियो से रिलेटेड या उस कंटेंट से रिलेटेड, आप मुझसे ईजिली पूछ सकते हैं। तो I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगे और समझ में आए, और जो भी क्वेरी हो वो आप मुझसे ईजिली पूछ सकते हैं। सो थैंक यू। आप मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना मेरे चैनल को। Bye bye.